लीजिए, एक गीत है, गीत से ही शुरुआत करता हूं, गीत में ही पहले डूबता हूं और गीत में ही आपको डूबे डुबोने का, गोता लगवाने का प्रयास करता हूं। देखो, गीत की भी दुनिया बड़ी गजब की होती है और गीतों की दुनिया में हम बड़े आराम से डुबकी लगा सकते हैं, क्योंकि गीत में शब्द थोड़े होते हैं और संगीतमय होते हैं, लयबद्ध होते हैं, और ये लयबद्ध शब्द हमें डूबने को मजबूर कर देते हैं, डुबकी लगाते हैं। जिस दिन घमंड अपने, सभी के लिए, अपने लिए भी और आपके लिए भी, जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, उस दिन तुझे विधाता, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा, जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, जिस दिन घमंड अपने। याद रखना, उसके समान जग में, उसके समान जग में दाता न और कोई, उसके समान जग में दाता न और कोई, देने पे जब वो आए, देने पे जब वो आए तो बेशुमार देगा, देने पे जब वो आए तो बेशुमार देगा, जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा। जिस दिन घमंड अपने मन वचन कर्म उसके आज्ञानुसार कर ले। मन वचन कर्म उसके आज्ञानुसार कर ले। होगा फिदा वो तुझ पे, होगा फिदा वो तुझ पे तो सर्वस्व वार देगा। होगा फिदा वो तुझ पे तो सर्वस्व वार देगा। लेकिन जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा। जिस दिन घमंड अपने। और देखना, भगवान छोड़ साथी इंसान को बनाया। भगवान छोड़ साथी इंसान को बनाया। इंसान और भगवान में क्या अंतर है? भगवान छोड़ साथी इंसान को बनाया। सुख में ये साथ देंगे। इंसान केवल हाँ, सुख में ये साथ देंगे, सुख में ये साथ देंगे, पर दुख में वो साथ देगा। सुख में ये साथ देंगे, दुख में वो साथ देगा। जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा, जिस दिन घमंड अपने। आखिरी में प्रेरणा है, अंतिम समय में तू यहाँ, अंतिम समय में तू यहाँ नेकी जरा कमा ले। गरीब होकर नहीं मरना। जो बुराई करके जाता है, जो बुराई साथ लेके जाता है, वो चाहे कितना बड़ा धनवान रहा हो, आखिर मरते वक्त गरीब ही जाता है। लेकिन जो नेकी, भलाई, अच्छाई साथ लेके जाता है, बेशक वो झोपड़ी में मरा हो तो भी बादशाहों की तरह जाता है। ये विशेषता होती है। अंतिम समय में तू यहाँ, अंतिम समय में तू यहाँ नेकी जरा कमा ले, क्योंकि उस पल पथिक न कोई, उस पल जिस पल हम सब मर रहे होंगे, उस पल पथिक न कोई, उस पल पथिक न कोई जीवन उधार देगा, उस पल पथिक न कोई जीवन उधार देगा, जिस दिन घमंड अपने सिर से उतार देगा, उस दिन तुझे विधाता अनमोल प्यार देगा, जिस दिन घमंड अपने।